हालो फ्रेंड्स वेलकम टो वाइफाइट स्टेडी चेंजिंग द अवे ओफ लर्निंग मैं राजिंदर सर्मा स्वागत करता हूं आपका वाइफाइट स्टेडी एजुकेशन यूटूब चैनल पर दोस्तों सब लोग अच्छे होंगे उम्मीद करता हूं आप से क्यों उठ मृत्रों अगर आप से परिक्षा में यह पूछ ले कि इस मर्दा का जो टोपिक था आपका मित्रों उसमें एक लास्ट चोथा पार्ट आपका बचा हुआ है उस चोठे पार्ट को आज अपन डिसकस करेंगे उसको समझने का प्रियास करेंगे लास्ट में आपके बच्ची यह मोटे कनो वाली मर्दा मोटे कनो वाली म्रदा अब क्यूशन करने मजाएगा अगर आपने तरीके से पढ़ाये तो मोटे कनो वाली जो मर्दा है मित्रों अगर आप से परिक्षा में यह पूछ ले कि इस मर्दा का निर्मान किसे होता है तो आपको याद रखना है इसका न वायू के अपरधन से इस मर्दा का निर्मान होता है, इस मर्दा के अन्य नाम क्या-क्या है, अन्य नाम क्या-क्या है, क्या-क्या बोलता है इसको, इसको पीली मर्दा बोल दो, इसे बलुई मर्दा बोल दो, इसे उसर मर्दा बोल दो, इसे रेतिली मर्दा बोल दो इसे मरुस्तली मर्दा बोल दो इसे शिरोजम बोल दो शिरोजम मर्दा बोल दो और मित्रों इसी मर्दा को आप एंटी सोल बोल दो और इसे ही आप क्या बोल दो, eridosol बोल दो ये मर्दा है आपकी इसको पीली बोल दो, बलूई बोल दो, उशर बोल दो, रेतिली बोल दो, मरूस्तलिय बोल दो, सिरोजम बोल दो, eridosol बोल दो, antisol बोल दो अब ये जो मरदाएं लिखी हुई है आपके सामने ये जो मरदाएं मित्रों इसके दो काम होंगे ये सारी मरदा है न ये दो भागों में डिवाइड होती है ये पूरी की पूरी जो मरदा है यहां से और यहां तक की ये सारी मरदाएं दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे कैसे करेंगे यह दो पार्ट में जो डिवाइड होता है एक तो कारण है वर् shaping और और दूसरा कारण है जलवाईय। इन दों anten Years OL नहें गर्त करेंगे एक को बोलते है eridonal बोलते है Harr़ यह को एंटी इसोल बोलेंगे एंटी नहीं के सुल कि मत ждंख कि मरतर है सुस्क छेत्रों की मरदा है यहाँ पे जो वर्सा होती है वो मात्र 20 cm के आसपास होती है और एंटिसोल मरदा जो आपकी है मित्रों एंटिसोल जो मरदा है यह है आपके आर्द सुस्क छेत्रों की आर्द सुस्क छेत्रों की है और यहां पे वर्षा बीस से चालिस के आसपास होती है वहां ये मर्दा पाई जाती है आगे अपने इनको देखने का प्रियास करेंगे सामानने तई इन मर्दाओं को उप्रोक्त जो मर्दा है उप्रोक्त मर्दा दो प्रकार की होती है या तो अमलिय होती है या यह मर्दा चारिय होती है या तो यह अमलिय होती है या यह मर्दा चारिय होती है अमलिय और चारिय मर्दा का पता हमको पी-एच मान से लगता है और जो पी-एच मान कैसे ग्यात किया जाता है जिरो से चोदा की एक स्केल होती है जिस मरदा का पीयचमान साथ होता है वो मरदा हमेशा उदासीन होती है जिस मर्दा का pH मान सास से जादा होता है वो मर्दा आपके चारिये होती है चारिये को basic मर्दा भी बोला जाता है बेसिक मर्दा भी बोलते हैं और जिसका pH मान सास से कम होता है उसे अमलिय मर्दा बोला जाता है और अमलिय मर्दा को acid मर्दा भी बोलते हैं ये आपको ध्यान र के लिए बेसिक मर्दा में उपजावू पन के लिए हम जिपसम का प्रियोग करते हैं इसमें हम एक खनीज होता है जिसमें जिपसम का का प्रियोग करते हैं और जो अमलिय मर्दा है इसको उपजाव बनाने के लिए हम चूना और रोख फासपेट का प्रियोग करते हैं यह आपको ध्यान रखना है एक्जाम में क्यूशन पूछा जा सकता है कि जिन छेत्रों की जो सोईल है वो बेसिक प्रकार की हो या छारिय प मर्दा अमलिय प्रकार की होती है उसमें चूना और रोख फोस पर डाला जाता है जिन छेत्रों में या सुस्क छेत्रों की मर्दा कैसी होती है तो याद रखना सुस्क छेत्रों की मर्दा एरिडो सोल होती है यह आपको याद रखना है और अर्द सुस्क छेत्रों की मर्दा है यह आपको याद रखना है तो यहां तक का मामला किलियर हो गया होगा अब यह मर्दा भारत में सबसे ज्यादा कहां पाई जाती हैं इनको अपन देखने का प्रियास करेंगे भारत में भारत में यह मर्दा राजस्तान पंजाब हरियाना गुजरात इन सब के पस्म भाग में पाई जाती है इन सब के कोण से भाग में पाई जाती है पस्मी भाग में पाई जाती है यह मर्दा यह आपको याद रखना है राजस्तान हुआ पंजाब हरियाना और जो गुजरात है इनके पस्मी भाग में इस प्रकार की मर्दा प्रियाप्त मात्रा में पाई जाती है इसको मानचित्र के माध्यम से अगर मैं समझाऊं आपको तो देखो कुछ मात्रा में यहां पे भी यह मर्दा पाई जाती है इसके अलावा यह मर्दा जो आपके है इस वाले पार्ट में यह पूरी मर्दा इस वाले पार्ट में यह प्रयाप्त मात्रा में यह मर्दा पाई जाती है यह आपको ध्यान रखना है इस वाले पार्ट में यह प्रयाप्त मात्रा में यह मर्दा पाई जाती है यह पस्मी भाग जो है इस वाले पार्ट में यह मर्दा प्रयाप्त मात्रा में पाई जाती है यह आपको ध्यान रखना है क्योंकि यह चेत्र ऐसा चेत्र है जहां पे जो वर्षा है वह आपके 40 से 50 डिग्री यान की आपके 10 से लेकर 40-50 डिग्री के आसपास centigrade में वर्षा होती है सेंटिमेटर में यह आपको याद रखना है मित्रों तो यह जो मर्दा थी इनको आपने अच्छे से समझने का प्रियास किया हो गई चार प्रकार की जो मर्दा है अगर आपने इनको समझ लिया तो आपका कल्यान है यह वायू के अपरदन से बनती है इसका अन्य नाम पीली वलूई उसर रेतिली मरूस्तलिय शिरोजम एंटिसोल बोलते हैं एंटिसोल इन मर्दाओं को इसलिए बोला जाता है इनका निर्दान वर्षा और जलवायू के आधार पर होता है मित्रों तो याद रखना एड़ी शोल मर्दा यह सुस्क छेत्रों की मर्दा है इसमें वर्षा आपके 20 सेंटीमेटर के आसपास होती है जबकि एं होगी यानकी अमलिय होगी यह मर्दा कैसी होगी चारिय होगी यह बेसिक होगी यह यह मर्दा चारिय होगी यह आपको ध्यान रखना है बेसिक होगी और इसका जो पता किस से चलता है यह इन दोनों का पता हमको पी-एच मान से चलता है यह आपको याद रखना है पी-एच मर्ड़ा होती है और जिस मर्दा का पी-एच्मान साथ से जादा होता है छारीव होती है मर्दा को उपजाओ बनाने के लिए इसमें जिप्सम डाला जाता है तो beginnen में क्या डाला जाएगा उसमें चुना और रौक फास पर डाला जाएगा तब ये पण बनती है और इन में सबसे जादा जो पोती है वो मेरे मित्रों इसमें खरीब की पसल सबसे जादा की जाती है यह आपको ध्यान रखना है तो उम्मीद करता हूं चारू पार्ट जो म्रदा के हैं यह आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे कल से अब म्रदा के जितने भी क्यूशन मनते हैं उनका ब्यास करेंगे ठीक है न जो विद्यारतियाद चैनल पर नए है वो इसको सब्सक्र